Umesh sir BTK Youtube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे राज्य के सभी शालाओं में 14 नवंबर को होगी SMC/SMDC बैठक। राज्य में बच्चों के सीखने में सुधार एवं अभी तक हुए सीखने के नुकसान की भरपाई हेतु 14 नवंबर 2022 को राज्य के सभी स्कूलों में शाला प्रबंधन समिति एवं शाला प्रबंधन एवं विकास समिति के बैठक रखने हेतु निर्देश जारी किए गए हैं, जिसमें बाकायदा एजेंडा भी तय किए गए हैं। शत प्रतिशत शालाओं में बैठक आयोजित कर इस संबंध में पालक प्रतिवेदन प्रस्तुत करने हेतु राज्य के समस्त जिला शिक्षा अधिकारियों को प्रबंध संचालक समग्र शिक्षा द्वारा निर्देशित किया गया है। इसमें ये कहा जा रहा है कि 14 नवंबर बाल दिवस के दिन यहाँ पे एक SMC बैठक बैठा जाएगा, जिसमें शाला विकास के कार्यों की समीक्षा की जाएगी। शाला प्रबंधन समिति की बैठक हेतु एजेंडा कक्षा पहली से लेकर आठवीं तक के बच्चों के लिए है। ये बच्चों की नियमित उपस्थिति हेतु स्थानीय स्तर पर आवश्यक व्यवस्था करना। बच्चे अगर नियमित नहीं आ रहे हैं तो हमको स्थानीय स्तर पर ही एक समिति बनाकर बच्चों की उपस्थिति को क्या करना है, सुधार करना है। बच्चों के मूलभूत भाषा गणित के कौशलों के विकास के लिए समुदाय के सहयोग से कक्षाएं संचालित करने की योजना बनाना। मतलब जो हमारी मूलभूत भाषा है हिंदी गणित, इसकी विकास के लिए समुदाय के सहयोग से क्या करना है, स्थानीय स्तर पर कक्षा संचालित करना। शाला प्रबंधन समिति के सदस्यों का प्रशिक्षण कार्यक्रम एवं उन्हें एफ एल एन लक्ष्य प्राप्त करने हेतु जिम्मेदारी देना। यहाँ पे शाला प्रबंधन समिति का प्रशिक्षण होगा, उसमें उनको क्या करना है, भाग लेने के लिए उत्साहित करना है। शाला से बाहर के बच्चों को नियमित शाला लाने एवं उपचारात्मक शिक्षण योजना बनाना है। जो बच्चे शाला नहीं आते हैं उनके लिए एक विशेष योजना बनाकर उन्हें शाला लाने का प्रयास करेंगे। आगामी तीन वर्षों के लिए शाला विकास योजना निर्माण एवं तदनुसार कार्य करना। मतलब अगले तीन सालों के लिए शाला विकास योजना के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, एजेंडा बनाना पड़ेगा और उसके अनुसार से हमको लक्ष्य प्राप्ति हेतु कार्य भी करना पड़ेगा। शाला आपदा प्रबंधन योजना निर्माण एवं बच्चों को आवश्यक जानकारी देना। जैसे शाला आपदा प्रबंधन होने पर आसपास जो घटना घटती है, वज्रपात, सांप काटना, तो ये सब के लिए हमको क्या करना है, मॉक ड्रिल योजना बनाना है और उनका प्रशिक्षण भी कराना है।
शाला में प्रिंट रिच वातावरण एवं इंटरनेट के उपयोग हेतु रणनीति अपनाना। मतलब स्कूल में अब क्या करना है, इंटरनेट सुविधा युक्त रणनीति अपनाना है ताकि बच्चों को उचित शिक्षा समझाने युक्त शिक्षा दिया जा सके। शाला में उपलब्ध विभिन्न फंड का आवश्यकता अनुसार उपयोग हेतु समिति बनाना। शाला में जो भी फंड आता है उसका हम लोग आवश्यकता अनुसार सहमति सहमति से ही उपयोग कर पाएंगे। व्यवस्था विहीन कक्षाओं के संचालन हेतु समुदाय से सहयोग लेना। अगर व्यवस्था विहीन शाला है तो हम क्या करेंगे, समुदाय से सहयोग लेकर उस पर कार्य करेंगे। स्थानीय स्तर पर आवश्यक एजेंडा बनाना और संबंधित जो भी स्थानीय समस्या है उस पर भी एजेंडा बनाकर उस पर कार्य करना है। शाला प्रबंध प्रबंधन एवं विकास समिति की बैठक हेतु एजेंडा कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक। इससे पहले हम लोग जो देखे वो क्या था, कक्षा पहली से लेकर आठवीं तक का। यहाँ पे कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक का दिया हुआ है। बच्चों की नियमित उपस्थिति हेतु स्थानीय स्तर पर आवश्यक व्यवस्था बनाना। सभी शालाओं में बेसलाइन टेस्ट के परिणामों का प्रस्तुतिकरण कर कमज़ोर बच्चों के क्षेत्रों को पहचानना। अभी हमारे पास फ़िलहाल में बेसलाइन आकलन हुआ है और उसको, उसका जो परिणाम है सभी गार्जियन को दिखाना है और कमज़ोर बच्चों की क्या करना है, पहचान करना है। उपराचात्मक शिक्षा हेतु विशेष मोहल्ला कक्षाओं से नियमित संचालन हेतु व्यवस्थाएं। शाला में उपलब्ध प्रयोगशाला एवं पुस्तकालय का नियमित उपयोग हेतु रणनीति। शाला में इंटरनेट की सुविधा एवं स्मार्ट कक्षाओं का नियमित उपयोग हेतु रणनीति। आगामी तीन वर्षों के लिए शाला विकास योजना निर्माण एवं उसके अनुसार कार्य करना। तो यहाँ भी जो कक्षा पहली से लेकर आठवीं तक दिया गया है, सेम उसी प्रकार है, बस कुछ थोड़ा सा इसमें आगे दिया हुआ है। स्मार्ट कक्षा का नियमित उपयोग करना है। बहुत जगह हुआ है स्मार्ट कक्षा बन गया है, लेकिन इसका सही उपयोग नहीं हो पा रहा है। प्रयोगशाला का भी उपयोग नहीं हो पाता है, तो इसको भी संचालन में क्या किया जाए, विधिवत उपयोग में लाया जाए। शाला आपदा प्रबंधन योजना निर्माण एवं बच्चों की आवश्यक जानकारी मॉक ड्रिल के माध्यम से देना। शाला में उपलब्ध विभिन्न फंड का आवश्यकता अनुसार उपयोग हेतु सहमति, मतलब शाला में जो भी फंड आता है उसका हम लोग क्या करेंगे, समिति के माध्यम से उन उचित उपयोग करेंगे। शाला प्रबंधन एवं विकास कार्यों के सदस्यों का प्रशिक्षण कार्यक्रम एवं उसमें सक्रिय भागीदारिता, मतलब शाला प्रबंधन एवं विकास समिति के सदस्यों का क्या कराना है, प्रशिक्षण कराना है और उसमें सह सहभागिता उनमें लाना है। स्थानीय स्तर पर आवश्यकता अनुसार एजेंडा और हमारा अगर स्थानीय स्तर पर जो भी समस्या है उस पर भी चर्चा करके एजेंडा बना सकते हैं। अगर आप सबको ये हमारा वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर एवं लाइक ज़रूर कर दें। उस बैठक के संबंध में राज्य परियोजना कार्यालय समग्र शिक्षा छत्तीसगढ़ के द्वारा पत्र क्रमांक चौंतीस जीरो तीन S S page number G O B S M C बाईस तेईस के लिए एक आदेश जारी हुआ है। अब आदेश भी देख सकते हैं। प्रति जिला शिक्षा अधिकारी, स्कूल शिक्षा विभाग, जिला मिशन समन्वयक, समग्र शिक्षा समस्त जिले छत्तीसगढ़। विषय में दिया देखिए सभी सभी शालाओं में S M C oblique S M D C की बैठक आयोजित करने हेतु दिया गया है, करने बाबत है। आदेश में क्या लिखा है देखिए, देखते हैं। राज्य में बच्चों के सीखने में सुधार एवं अभी तक हुए सीखने की नुकसान की भरपाई विभिन्न प्रयास किए जा रहे हैं। इस उद्देश्य की प्राप्ति में शाला स्तरीय प्रबंधन समिति की महत्वपूर्ण भूमिका है। इनकी वर्ष के विभिन्न सत्रों में आयोजित होने वाली बैठकों से दूसरी बैठक का आयोजन चौदह नवंबर 2022 को राज्य के सभी शालाओं में अनिवार्य किया जाना है। इस हेतु शाला को बजट भी उपलब्ध कराया गया है। एलिमेंट्री एवं सेकेंडरी स्कूल के लिए इस बैठक का अलग अलग सुझावात्मक एजेंडा इस पत्र के साथ संलग्न कर आवश्यक कार्यवाही हेतु भेजा जा रहा है। शत प्रतिशत शालाओं में इन समितियों की बैठक का आयोजन कर बैठक पंजी में कार्यवाही विवरण आदि दर्ज कराते हुए इस कार्यालय को इस बैठक पर आधारित एक प्रतिवेदन उपलब्ध कराएं। विभिन्न स्तरों विशेषकर शाला संकुल स्तर से इन बैठकों में उपस्थिति भी सुनिश्चित कराएं। इन बैठकों के आयोजन का निरीक्षण भी अधिक से अधिक स्कूलों में किए जाने की व्यवस्था करें। संलग्न उपरोक्त अनुसार प्रबंधन संचालक समग्र शिक्षा विभाग। तो देखिए ये आदेश जारी हुआ है, इसके लिए विशेष खर्चा भी आया हुआ है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर वीडियो को लाइक एवं सब्सक्राइब कर लें। मैं आप लोग के पास क्षेत्र से संबंधित सभी प्रकार की वीडियो लाते रहता हूं। धन्यवाद।